नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए उपस्थित होता है ए केवल केंद्रक व हरित लवक में, बी केवल केंद्रक में, सी केवल माइटोकॉन्ड्रिया में, डी उपरोक्त सभी में। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी, उपरोक्त सभी में डीएनए उपस्थित होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रक की खोज निम्न ने की थी। ए रॉबर्ट ब्राउन ने, B Robert Hooke, C Virchow, D D Dube. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक की, न्यूक्लियस की खोज की थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्र बने होते हैं ए डीएनए के, बी प्रोटीन, सी आरएनए के और डी तीनों के। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी, गुणसूत्र तीनों के बने होते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्रों के शीर्ष कहलाते हैं। A chromosome chromomere, B centromere, C telomere, D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका क्या आंसर होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, टीलोमियर कहलाते हैं गुणसूत्र के शीर्ष। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोमोसोम शब्द प्रतिपादित किया था ए जॉनसन ने, बी बॉल्डेयर ने, सी बेंडा ने, डी डी डूबे ने। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी बॉल्डेयर ने क्रोमोसोम शब्द प्रतिपादित किया था। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्रों की आकृति स्पष्ट दिखाई देती है। ए पूर्वावस्था में, बी मध्यावस्था में, सी पश्चावस्था में, डी अंत्यावस्था में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी मध्य अवस्था में गुणसूत्रों की आकृति स्पष्ट दिखाई देती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रक में केंद्रिका का मुख्य कार्य निम्न से संबंधित है। ए गुणसूत्रों का संगठन, बी डीएनए द्विगुणन, सी राइबोसोम संश्लेषण, डी क्रोमेटिड पृथक्करण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी राइबोसोम संश्लेषण।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रिका मुख्य रूप से बनी होती है। ए आरएनए व प्रोटीन की, बी गुणसूत्र की, सी डीएनए व प्रोटीन की, डी क्रोमेटिन की। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए आरएनए व प्रोटीन की बनी होती है केंद्रिका। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्र सर्व सर्वप्रथम निम्न द्वारा देखे गए। A Hofmeister, B Schleiden, C Amici, D Strasburger. इसका करेक्ट आंसर है ए हाफमिस्टर के द्वारा देखे गए थे सबसे पहले गुणसूत्र। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल आकृति के गुणसूत्र कहलाते हैं। ए लिंग गुणसूत्र, B acrocentric, C telocentric, D submetacentric. तो एल आकृति के जो गुणसूत्र हैं वो क्या कहलाते हैं? इसका आंसर होगा डी सब मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा गुणसूत्र जिसमें सेंट्रोमियर एक शीर्ष के समीप स्थित हो कहलाता है। A telocentric, B acrocentric, C submetacentric, D metacentric. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी एक्रोसेंट्रिक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लियोसोम होते हैं। ए केंद्रक के डीएनए अंश, बी केंद्रक का हिस्टोन भाग, सी गुणसूत्र के डीएनए एवं हिस्टोन अंश, डी गुणसूत्र के डीएनए एवं आरएनए अंश। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा सी गुणसूत्र के डीएनए एवं हिस्टोन अंश। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोश केंद्रक द्रव्य कोशिका द्रव्य से निरंतरता निम्न के माध्यम से स्थापित रखता है। ए ऑप्शन है सेंट्रियोल, बी अंतःप्रद्रव्य जालिका, सी केंद्रक छिद्र, डी गोल्जी उपकरण। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है सी केंद्रक छिद्र। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है? ए हरित लवक, बी माइटोकॉन्ड्रिया, सी गोल्जी काय और डी केंद्रिका। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा बी माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा गृह कहते हैं कोशिका। उच्च पादपों में माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम के सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट का मान होता है। ए सत्तर एस, बी पचपन एस, सी चालीस एस, डी अस्सी एस। तो इसका आंसर होगा ए सत्तर एस, सेवेंटी एस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्वांटासोम में होते हैं ए दो सौ तीस पर्णहरित अणु, बी तीन सौ तैंतीस पर्णहरित अणु, सी तीन सौ तीस हरित पर्णहरित अणु और डी कुछ पर्णहरित अणु। तो इसका आंसर होगा ए दो सौ तीस पर्णहरित अणु। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली अत्यधिक संवलित होती है और इस प्रकार बने अंतःपरतों के क्रम को कहते हैं। A lamellae, B cristae, C grana, D thylakoid. तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी क्रिस्टी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीसोम निम्न के अंदर स्थित होते हैं। ए माइटोकॉन्ड्रिया, बी लवक, सी लाइसोसोम, डी गोल्जी काय। इसका करेक्ट आंसर होगा ए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होते हैं ऑक्सीसोम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी का संश्लेषण कहाँ होता है? ए मैट्रिक्स में, बी अंतर्क्रिस्टी स्थान में, सी क्रिस्टी में, डी बाह्य झिल्ली में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी क्रिस्टी में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वांटासोम उपस्थित होते हैं ए माइटोकॉन्ड्रिया में, बी हरित लवक में, सी केंद्रक में, डी लाइसोसोम में। इसका आंसर होगा करेक्ट बी हरित लवक में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसा एकत्रित करने वाले लवक हैं। ए वर्णी लवक, B elaioplast, C amyloplast, D aleuroplast. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा बी इलायोप्लास्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित लवक में पाए जाने वाला एक चपटा चक्रिक कोश कहलाता है। ए कोष्ठक, B thylakoid, C stroma, D उपांत। तो इसका क्या आएगा करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर आएगा बी थाइलेकॉइड। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णी लवक का रंग होता है ए लाल, बी पीला, सी नारंगी और डी उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर आएगा डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न थाइलेकॉइड निम्न के भाग हैं। ए हरित लवक, बी माइटोकॉन्ड्रिया, सी ई आर और डी राइबोसोम। तो इसका करेक्ट आंसर है ए हरित लवक, हरित लवक का भाग है थाइलेकॉइड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन संग्रह करने वाले लवक हैं।
ए हरित लवक, बी एमाइलोप्लास्ट, सी एल्यूरोप्लास्ट, डी इलायोप्लास्ट। तो इसका आंसर होगा सी एल्यूरोप्लास्ट। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द एर्गेस्टोप्लाज्म को प्रतिपादित किया। ए गार्नियर ने, बी क्लॉड ने, सी जोस्टेन ने, डी पोर्टर ने। तो इसका करेक्ट आंसर है ए गार्नियर ने प्रतिपादित किया एर्गेस्टोप्लाज्म शब्द। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई आर मुख्य रूप से संबंधित है। ए प्रोटियो प्रोटियोलिसिस से, बी वसीय अम्ल संश्लेषण से, सी पेप्टाइड बंध निर्माण से, डी कोलेस्ट्रॉल निर्माण से। तो इसका करेक्ट आंसर है डी कोलेस्ट्रॉल निर्माण से संबंधित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतःप्रद्रव्य जालिका पर उपस्थित होते हैं। A lysosome, B centriole, C peroxisomes, D ribosome. तो इसका करेक्ट आंसर है डी राइबोसोम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीव्रता से विभाजन युक्त कोशिका में अंतःप्रद्रव्य जालिका होती है। ए अल्प विकसित, बी अत्यधिक विकसित, सी अनुपस्थित, डी अक्रियाशील। तो इसका करेक्ट आंसर है, इसका करेक्ट आंसर होगा बी अत्यधिक विकसित। बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट डे डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो और आप इस तरीके के क्वेश्चन चाहते हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। आप।